Hi, I am Vidya. Stay informed with the latest from Axis Mutual Fund.
नमस्कार, मैं हूँ विद्या। Axis MF के WeeklyWisdom में आपका स्वागत है। इस मॉनेटरी पॉलिसी अनाउंसमेंट में आरबीआई ने रेपो रेट को 6.5% पर बने रखने का फैसला किया है। यह फैसला डोमेस्टिक ग्रोथ और इन्फ्लेशन के बीच संतुलन को दिखाता है। हालाँकि Q1 FY25 की ग्रोथ में थोड़ी गिरावट देखी गई है। आरबीआई ने अपना स्टांस चेंज किया है, इस बार विड्रॉल ऑफ एकोमोडेशन से न्यूट्रल किया है। कमिटी ने FY25 के लिए जीडीपी ग्रोथ का फोरकास्ट 7.2% पर ही रखा है, जबकि Q2 के लिए ग्रोथ रेट को घटाकर 7% किया गया है। सेंट्रल बैंक ने इस फिस्कल ईयर के लिए इन्फ्लेशन फोरकास्ट को 4.5% पर बनाए रखा है। ये डिसीजंस ग्लोबल अनसर्टेनिटीज और इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स को ध्यान में रखकर लिए गए हैं। आगे बढ़ते हुए Mutual Fund एसेट्स ने सितंबर 2024 के अंत तक सड़सठ लाख नौ हजार करोड़ रुपए का नया रिकॉर्ड बनाया है। Mutual Fund इंडस्ट्री ने 5 करोड़ से ज्यादा यूनिक इन्वेस्टर्स के माइलस्टोन को अचीव किया है। एसआईपी कंट्रीब्यूशंस भी 24,509 करोड़ रुपए के ऑल टाइम हाई पर पहुँच गई हैं। इक्विटी कैटेगरी में मल्टी कैप फंड्स, जो लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स में मिनिमम 25% का निवेश करते हैं, उन्होंने 42% का जंप देखते हुए 3,509 करोड़ रुपए का नेट इनफ्लो देखा है। तो यह थे इस हफ्ते के अपडेट्स। अगले हफ्ते और अपडेट्स के लिए बने रहिए WeeklyWisdom पर। धन्यवाद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।